गुड इवनिंग, मैं अभिषेक आपको अपने यूट्यूब चैनल Mahatmaji Educators में welcome करता हूं। तो पीछे जो है हम लोगों ने एक्सरसाइज 3.3 में होमवर्क दिए थे और आपने कर भी लिया होगा, ठीक है। तो आज जो है हम आगे चलेंगे और यह जो क्लास है वो लंबा क्लास होगा, ठीक है। आज का जो क्लास होगा लंबा क्लास होगा। जिनको भागना है भाग जाओ बिना देखे हुए, मतलब कि जिनको क्लास करने का मन है वो करो, नहीं करने का मन है मत करो। कल एक बच्चा क्लास किया था, कोई दिक्कत नहीं, आज भी नहीं भी करता है कोई बच्चा क्लास फिर भी जो है क्लास होगा, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है उससे पहले जो लोग चैनल पे नई बार जुड़े हैं वो क्या करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, कोई पैसा नहीं लग रहा है। साथ में जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, मैथ्स ग्रुप का लिंक दिया हुआ है। मैथ्स ग्रुप के लिंक पे जाओ, क्लिक कर दो, Click here लिखा हुआ है, क्लिक करो, डायरेक्ट आप हमारे ग्रुप में जुड़ जाइएगा, ठीक है। मैथ्स के ग्रुप में वहां पे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ये सब दिए जाते हैं, ठीक है। तो चलिए आज का हमारा टॉपिक है वो है सिमेट्रिक एंड स्क्यू सिमेट्रिक, ठीक है। सिमेट्रिक एंड स्क्यू सिमेट्रिक, यह भी जो है आपका एक्सरसाइज 3.3 का ही टॉपिक है। क्या? सममित तथा विषम सममित, ठीक है, मैट्रिसेस मतलब आयु, ठीक है। यह आपको आज पढ़ना है और तेजी में चलेंगे हम लोग आज जो है, तेजी में चलेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल के साथ साथ तेजी में चलेंगे, लंबा क्लास होगा तो होगा, ठीक है। चलिए तो सिमेट्रिक एंड स्क्यू सिमेट्रिक, सबसे पहले हम सिमेट्रिक देखेंगे। क्या देखेंगे? सिमेट्रिक मतलब सममित आयु, सममित आयु, ठीक है, मतलब मैट्रिक्स जो हो वो हम लोग आज देखेंगे, ठीक है। आज मतलब कि अभी सबसे पहले तो देखो ये होता क्या है, अगर सिमेट्रिक जहां भी बोल दे, जहां भी सिमेट्रिक बोल दे, तो जैसे कि एग्जाम्पल के थ्रू ही समझेंगे, उससे पहले देख लो। मान लो कि ए आपका कोई मैट्रिक्स है, क्या है ये? ए आपका कोई मैट्रिक्स है, और क्या हमने माना ए हमारा एक मैट्रिक्स है, और यह जो ए है वो अगर ए डैश के बराबर है तो यह जो होगा वो क्या होगा? सिमेट्रिक होगा। क्या होगा? सममित होगा, ठीक है। मतलब ए जो है ए डैश के बराबर होगा तो यह सिमेट्रिक होगा, ठीक है। इतना आपको पता चल गया कि सिमेट्रिक का पहचान क्या है। अगर कोई मैट्रिक्स ए जो है उसको हम लोग ए डैश में चेंज करेंगे तो दोनों अगर बराबर आ जाएगा तो यही आपका सिमेट्रिक है। एज फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल देखो, मान लो कि ए आपका एक मैट्रिक्स है, क्या है मैट्रिक्स आपका? √3 है, 2 3 2 3 -1.5 -1 -1 और 1, ठीक है। ये आपका एक मैट्रिक्स है, ठीक है। तो अब जो है अगर इसको हम लोग ए डैश में चेंज करें, अगर क्या करें ए डैश में हम लोग चेंज करें, ए डैश में अगर हम लोग इसको चेंज करें तो ए डैश में चेंज करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, ये जो रो है वो क्या हो जाएगा, कॉलम हो जाएगा। इसमें ए डैश में ट्रांसपोज आपको कल पढ़ाए थे ना, जो कि मतलब रो जो होता था कॉलम हो जाता था और कॉलम जो हो जाता था वो रो हो जाता था, ये आपको हम कल पढ़ाए थे। तो बस वही चीज। तो देखो ए डैश क्या हो जाएगा, √3, ये वाला 2 यहाँ पे आ जाएगा, ये वाला 3 यहाँ पे आ जाएगा, और फिर क्या होता था ये वाला रो फिर यहाँ पे आ जाएगा, सेकेंड कॉलम बन जाएगा, तो 2 -1.5 यहाँ पे आ जाएगा, फिर -1 जो है यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। ये आपको समझ में आया ना। चलो अब ये वाला जो रो है वो यहाँ पे आ जाएगा इस तरीके से, 3 -1 और 1, देखो आ गया, ए डैश निकल गया ना। अब देखो ए और ए डैश क्या आपका बराबर है, देखो तो 3 √3 √3 2 2 3 बराबर है, ठीक है, देख लो दिखाई दे रहा है ना बराबर, चलो बराबर है। तो बराबर है मतलब क्या कि यह जो है सिमेट्रिक है, मतलब ए बराबर ए डैश है, मतलब क्या है, यह सिमेट्रिक है। तो सिमेट्रिक का पहचान क्या होगा, कैसे करेंगे सिमेट्रिक का पहचान, जो भी मैट्रिक्स दिया रहे उसको अगर हम लोग ट्रांसपोज निकाल दे, मतलब ए डैश निकाल दे या फिर ए टी निकाल दे, तो अगर दोनों ए और ए डैश अगर बराबर हो तो वह जो है सिमेट्रिक है। ये बात समझ में आई। चलो आगे बढ़ो। अब देखो, अब इसका एक फॉर्मूला होता है, ध्यान दो, 1/2 a minus A dash, ठीक है, ध्यान देना, 1/2 a plus A dash होता है, ठीक है। सिमेट्रिक का यहाँ पे सिमेट्रिक लिख के फॉर्मूला लिख लो, सिमेट्रिक बराबर 1/2 a plus A dash, ठीक है। ए क्या है आपका, ये वाला मैट्रिक्स है, ए डैश क्या है आपका, ये वाला मैट्रिक्स है, ठीक है। तो जब आप ए प्लस ए डैश करोगे तब आपका क्या आएगा, आपका सिमेट्रिक मैट्रिक्स आ जाएगा, ठीक है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स आ जाएगा, ठीक है। ये बात समझ में आई। सिमेट्रिक मैट्रिक्स कैसे निकालेंगे, 1/2 a plus A dash अगर कर देंगे तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स निकल जाएगा, ठीक है। तो चलो इसको नोट करो, बस यही था सिमेट्रिक में और कुछ नहीं। किताब में लंबा चौड़ा दिया हुआ है उसको नहीं पढ़ना है, हम लोगों को बस उतना ही पढ़ना है जितना कि हमारे एक्सरसाइज में जरूरत है और क्वेश्चन बनाने के लिए काफी है, फालतू चीजें नहीं पढ़नी है, ठीक है। तो बस इसको नोट करो, फिर जो है आगे बढ़ेंगे, वीडियो को रोक के नोट करो। चलो अब देखो हमने क्या सीख लिया, सिमेट्रिक सीख लिया। अब स्क्यू सिमेट्रिक सीखेंगे। क्या सीखेंगे, स्क्यू सिमेट्रिक। ध्यान दो, स्क्यू सिमेट्रिक। स्क्यू सिमेट्रिक क्या होता है? देखो मान लो जैसे कि हम लोग सिमेट्रिक में माने थे कि ए आपका एक मैट्रिक्स है, उसी तरीके से यहां पर भी आपको मान लेना है कि ए आपका एक मैट्रिक्स है। कुछ भी, कोई भी ऑर्डर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है मैट्रिक्स का, ठीक है। तो मान लो कि ए जो है क्या है, आपका एक मैट्रिक्स है, ठीक है। तो यह जो ए होगा अगर माइनस ए डैश के बराबर होगा तभी जो होगा यह स्क्यू सिमेट्रिक होगा। चलो अभी हम एग्जांपल करके देखेंगे, उससे पहले एक और तरीका देख लो स्क्यू सिमेट्रिक पहचानने का, ठीक है। स्क्यू सिमेट्रिक पहचानने का एक और तरीका देख लो, उसके बाद आगे चलेंगे। तो देखो स्क्यू सिमेट्रिक पहचानने का एक तरीका आपको बताया गया था स्क्वायर मैट्रिक्स, मतलब वर्ग आयु, ठीक है। तो वर्ग आयु में क्या होता था, जो उसके सभी रो होते थे और कॉलम होते थे, जो पंक्ति और संतभ बराबर होते थे। जैसे दो पंक्ति होता था तो दो संतभ होता था, तीन पंक्ति होता था तो तीन संतभ होता था, ये आपको पता है ना। चलो तो ये वर्ग आयु होता है, तो वही चीज बस वर्ग आयु जो है मतलब स्क्वायर मैट्रिक्स। तो मान लो कि ए बराबर कोई एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, चलो जनरल हम लोग लेते A11, A12, A13, A21, A22, A23, A31, A32, A33। ये आपका एक मैट्रिक्स है, स्क्वायर मैट्रिक्स। स्क्वायर मैट्रिक्स कैसे है, इसका जो रो है मतलब ऑर्डर जो है, row number of row m और n जो है, ये जो m है और यह जो n है, यह दोनों क्या है, m बराबर n है, तो स्क्वायर मैट्रिक्स होता था, ये आपको पता होगा, ठीक है। चलो तो ये आप लोग जानते हो। अब देखो यहाँ पे स्क्यू सिमेट्रिक पहचाना है, तो देखो स्क्यू सिमेट्रिक का एक ही पहचान है, आपका जो डायगोनल एलिमेंट है मतलब डायगोनल अवयव है, वो सभी जो है जीरो होंगे हमेशा। क्या होंगे, जीरो होंगे, ठीक है। तो देखो इस तरीके से यहां पे आपका कुछ भी हो सकता है, यहां पे कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये सब कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये जो डायगोनल है ये वाला, ये हमेशा जो है आपके क्या होंगे, जीरो होंगे। क्या होंगे, जीरो होंगे। तो ये रहा स्क्यू सिमेट्रिक पहचानने का एक तो ए बराबर माइनस ए डैश आ जाएगा, और एक और पहचान क्या है कि जो डायगोनल एलिमेंट है, डायगोनल जो है वो हमेशा जीरो होंगे, ठीक है। ये पहचान हुई, बाकी कोई पहचान से कोई मतलब नहीं रखना है। अब इसका फॉर्मूला देखो, इसका फॉर्मूला क्या होता है, स्क्यू सिमेट्रिक का फॉर्मूला क्या होता है, 1/2 a minus A dash. क्या होता है formula, a minus A dash, ठीक है। यह जो है आपका स्क्यू सिमेट्रिक का फॉर्मूला होता है, a minus A dash किसका फॉर्मूला होता है, स्क्यू सिमेट्रिक का फॉर्मूला होता है, ठीक है, ध्यान में रखना। चलो तो इसको नोट कर लो, फिर जो है हम लोग आगे चलेंगे। अब आगे चलते हैं, उससे इसको नोट कर लो, उसके बाद चलते हैं आगे, ठीक है। चलो वीडियो को रोक के नोट कर लो, तब तक जो है पानी भी पी लेते हैं, आप लोग इसको नोट करो। उसके बाद इसमें आपको सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक को जोड़ के बताएंगे कि सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक को अगर हम लोग जोड़ते हैं तो क्या आता है, ठीक है। तो देखो अब क्या है, अब जो है आपका अगर हम लोग स्क्यू सिमेट्रिक और सिमेट्रिक को जोड़ेंगे तो क्या होगा, सिमेट्रिक आपका यही ना है और स्क्यू सिमेट्रिक यही है, ठीक है। तो इस दोनों को अगर हम लोग जोड़ दे तो क्या होगा, ठीक है। इस दोनों को अगर हम लोग ऐड कर दे, योग निकाल दे इसका, तो क्या होगा, ठीक है। चलो तो देखो क्या होगा, ऐसा रहता है क्वेश्चन बनाने के लिए, तो आपका एग्जाम्पल भी करेंगे इस टाइप का। देखो अगर हम लोग इसका ऐड कर दे तो ऐड करेंगे तो आपका यही ना होगा 1/2, सबसे पहले ये वाला ऐड होगा ए प्लस ए डैश, ठीक है, प्लस बीच में प्लस करना है ना, प्लस ये वाला चीज 1/2 A minus A dash. Note करना क्या होता है, यह जो होगा आपका मैट्रिक्स ए के बराबर होगा, ठीक है। मतलब कि ए मैट्रिक्स कोई दिया हुआ है, ए मैट्रिक्स कोई दिया हुआ है, तो ए मैट्रिक्स दिया हुआ है तो यहां से हम लोग ए डैश निकाल लेंगे, ए डैश निकल जाएगा और ए हमको पता है तो आपका ये सिमेट्रिक निकल सकते हैं। सिमेट्रिक निकालने के बाद फिर आप स्क्यू सिमेट्रिक भी निकाल सकते हैं, फॉर्मूला बस लगा देना है। तो जब दोनों चीज निकाल लिए और दोनों चीज को ऐड कर दोगे आप, तो वह जो है आपका जो गिवन मैट्रिक्स है, मतलब जो मैट्रिक्स दिया हुआ है उसके बराबर होगा, ठीक है। तो इसको इंपॉर्टेंट करके नोट कर लो, VVI करके नोट कर लो, क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका इंपॉर्टेंस इसका बहुत ज्यादा है। चलो इसको नोट करो, फिर जो है हम लोग इसमें एग्जाम्पल देख के समझेंगे कि कैसे यह काम करता है, ठीक है। तो आप लोग इसको नोट कीजिए। चलिए देखिए यहाँ पे हम लोग जो है दो क्वेश्चन पर, मतलब कि आप लोग जो है अपना अपना NCERT बुक को निकाल लीजिए सामने में और क्वेश्चन नंबर मतलब एग्जाम्पल नंबर चैप्टर 3 का एग्जाम्पल नंबर 22 निकाल लो, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर 22 आप लोग निकाल लो, ठीक है। हिंदी मीडियम वालों के लिए, मतलब सॉरी इंग्लिश मीडियम वालों का जो पेज नंबर है वो 87 पेज नंबर में होगा और हिंदी मीडियम वाले को जो है 97, 95 या 96 पेज नंबर में होगा, तो निकाल लो। तो देखो क्वेश्चन क्या है, एक्सप्रेस the matrix B. एक मैट्रिक्स बी दिया हुआ है, क्या मैट्रिक्स है, बी है। देखो यहाँ पे क्या है मैट्रिक्स बी, अभी जो चीज हम लोग पढ़े हैं बस उसी के आधार पे है। B एक मैट्रिक्स है इस तरीके का, 2 -1 1 -2 3 -2 -4 4 -3, ठीक है। ये आपका कोई एक मैट्रिक्स है B, तो उसमें बोल रहा है the sum of symmetric and skew symmetric. समझ में आ गया? जैसे कि अभी अभी हम आपको बोले कि इसका बहुत इंपॉर्टेंस है, सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक के एडिशन को जोड़ने मतलब योग निकालने का बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब कि इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है B एक मैट्रिक्स है, उसका एक B को एक सममित आव्यूह तथा एक विषम सममित आव्यूह में के योगफल के रूप में व्यक्त कीजिए। मतलब कि सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक को ऐड करना है, ठीक है। तो ऐड हम लोग कैसे करेंगे, ध्यान दो। तो सबसे पहले हम लोग स्क्यू सिमेट्रिक निकाल लेते हैं, स्क्यू सिमेट्रिक को ऐड और मतलब स्क्यू सिमेट्रिक हम लोग निकाल लेते हैं, ठीक है। तो स्क्यू सिमेट्रिक का फॉर्मूला तो हमको पता ही है। तो उसके लिए सबसे पहले हमको चाहिए बी डैश। बी डैश पता रहेगा तभी ना हम लोग सिमेट्रिक भी निकाल पाएंगे और स्क्यू सिमेट्रिक भी निकाल पाएंगे। तो बी डैश क्या हो जाएगा, ये वाला जो रो है वो कॉलम हो जाएगा, तो -2 -2 -4 इस तरीके से। यहाँ पे आपका हो जाएगा -1 3 4 1 -2 -3, ठीक है। इस तरीके से आपका बी जो है बी डैश आ गया इस तरीके से। यह क्या आ गया आपका बी डैश आ गया। अब जब बी डैश ये आ गया तो हम लोग स्क्यू सिमेट्रिक निकाल सकते हैं ना, सॉरी सिमेट्रिक निकाल सकते हैं ना। तो सिमेट्रिक क्या हो जाएगा, मान लो सिमेट्रिक को हम लोग पी से डिनोट करते हैं, क्या पी से, पी जो है क्या है, चाहे छोड़ो सिमेट्रिक बराबर लिख दो, सिमेट्रिक बराबर क्या हो जाएगा 1/2 b plus B dash, जो मैट्रिक्स दिया रहता है b और उसका बी डैश और उसमें 1/2 डिवाइड कर देंगे इस तरीके से, तो क्या हो जाएगा आपका, यहां ध्यान दो, ठीक है। अच्छा यहाँ पे आपको स्क्यू सिमेट्रिक भी लिख देते हैं, स्क्यू सिमेट्रिक आपका क्या हो जाएगा, स्क्यू सिमेट्रिक क्या हो जाएगा 1/2 b minus B dash, ठीक है। यही आपका स्क्यू सिमेट्रिक हो जाएगा, होगा ना, बिल्कुल होगा। चलो तो ये आपका सबसे पहले आपको सिमेट्रिक निकालना है, तो सिमेट्रिक का आपका फॉर्मूला है 1/2 b plus B dash, ठीक है। तो यही हमको निकालना है। तो 1/2 को 1/2 छोड़ दो, एक बड़ा सा ब्रैकेट दो और b लिख दो। b क्या है हमारा, ये वाला चीज हमारा b है, तो लिख दो b। अच्छा डायरेक्ट हम आपको ऐड कर दे, आपको तो ऐड करने आता है ही है, इसको और इसको ऐड करना है, इसको और इसको ऐड करना है, तो आप लोग आसानी से ऐड कर लोगे, तो डायरेक्ट हम लिखते हैं, ठीक है। तो ध्यान दो, तो b plus B dash क्या होगा, देखो सेम ऑर्डर का है। चलो तो 2 प्लस 2 4 4 -2 और -3, -2 और -1 कितना हो जाएगा, -3 हो जाएगा। -4 और +1 कितना होगा, -3 हो जाएगा। -1 और -2 कितना हो जाएगा, -3 हो जाएगा। 3 + 3 कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। कोई ये मत बोल देना 9। -2 और +4 कितना हो जाएगा, +2 हो जाएगा। 1 - 4 कितना हो जाएगा, -3 हो जाएगा। -2 और +4 कितना हो जाएगा, +2 हो जाएगा। -3 और -3 कितना हो जाएगा, -9 होगा ना। हाँ, -9 नहीं होगा बालक, क्या तुम पढ़ रहा है यार, -9 क्या होगा, -6 हो जाएगा, ठीक है। चलो तो ये हो गया, ठीक। चलो तो देखो, तो 1/2 अब इसमें मल्टीप्लाई कर सकते हैं, 1/2 मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कर दो मल्टीप्लाई, इसी तरीके से हो जाएगा। 4/2 -3/2, मतलब 1/2 सब में मल्टीप्लाई होगा, -3/2 -3/2 6/2 2/2 -3/2 2/2 -6/2, इस तरीके से। तो आपका क्या आ जाएगा, आपका आ जाएगा, यहाँ पे आप काटोगे तो 2 आ जाएगा, यहाँ -3/2 ही रहेगा, क्या रहेगा यहाँ -3/2 ही रहेगा, यहाँ पर भी -3/2 रहेगा, और यहाँ पर भी आपका -3/2 रहेगा, यहाँ 3 हो जाएगा, यहाँ 1 हो जाएगा, यहाँ -3/2 ही रहेगा, यहाँ 1 हो जाएगा और यहाँ -3 हो जाएगा, ठीक है। यही जो आ गया आपका सिमेट्रिक आ गया, ठीक है। तो ध्यान दो, इसको नोट कर लो, फिर जो है हम लोग स्क्यू सिमेट्रिक निकालेंगे। सिमेट्रिक निकाल लिए हम लोगों ने, अब स्क्यू सिमेट्रिक निकालेंगे, तो इसको नोट करो, फिर जो हम चलते हैं, ठीक है। चलो नोट करो वीडियो को रोक के। चलो देखो, तो आपका सिमेट्रिक यही ना आया है, ये वाला आया है सिमेट्रिक। अच्छा देखो, अगर हम लोग इसका ट्रांसपोज निकालें, जो सिमेट्रिक है, ये जो मैट्रिक्स है, ये वाला जो मैट्रिक्स है, अगर इसका हम लोग ट्रांसपोज निकालेंगे तो क्या आएगा आपका ट्रांसपोज, इसका पता है, इसका ट्रांसपोज सेम आएगा आपको पता है, जो यह है वही सेम आएगा। मतलब क्या, आपका सिमेट्रिक है। अभी अभी तो हम बताए हैं कि सिमेट्रिक ए बराबर ए डैश होगा, तो यह जो मैट्रिक्स है इसका अगर हम ट्रांसपोज निकालेंगे तो बराबर आ जाएगा, मतलब कि यह सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ठीक है। प्रूव हो गया ना यहाँ से। चलो इसको तो प्रूव करना हमारा मकसद नहीं था, हमारा मकसद है दोनों को जोड़ना। तो आपका स्क्यू सिमेट्रिक का क्या होता है फॉर्मूला, स्क्यू सिमेट्रिक का 1/2 into B minus B dash होता है ना, यही फॉर्मूला होता है। तो बस डाल दो 1/2 B minus B dash, ठीक है। तो 1/2, अब डायरेक्ट हम लोग जोड़ दे, b minus B dash कर दे, तो 2 में से 2 जाएगा 0, -1 और -2, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो -1 और +2 कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा।
1 + 4 5 हो जाएगा। ध्यान दो ये जोड़ घटाने आपको आता है, -2 और +1 कितना हो जाएगा, -1 हो जाएगा। 3 - 3 कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा। -2 और -4 -6 हो जाएगा। -4 और -1 -5 हो जाएगा। 4 और -2 -2 + 2 हो जाएगा, तो 4 और 2 6 हो जाएगा, और यह तो 0 हो जाएगा। कैसे, सिमेट्री का हर एक जो डायगोनल होता है वो 0 ही होता है। चलो तो जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ देखो क्या आएगा आपका, 0/2 तो 0 ही रहेगा, यहाँ पे 1/2 आ जाएगा आपका, यहाँ 5/2 आ जाएगा, यहाँ -1/2 आ जाएगा, यह तो 0 ही रहेगा, यहाँ -6/2, तो -6/2 क्या आ जाएगा, -6/2 -3 आ जाएगा ना आपका, तो बस यहाँ पे क्या हो जाएगा, -3 हो जाएगा। फिर उसी तरीके से यहाँ -5/2 हो जाएगा, और यहाँ पे आपका 6/2 कितना आएगा, 3 आएगा, और यह तो 0 ही रहेगा, ठीक है। तो यही तो आपका मैट्रिक्स आया, यहाँ जो क्या आया आपका स्क्यू सिमेट्रिक आ गया ना, यहाँ सिमेट्रिक पता चल गया, यहाँ पे सिमेट्रिक है और यहाँ पे जो है आपका स्क्यू सिमेट्रिक है। तो अब जो है दोनों को जोड़ देना है। तो यहाँ पे आपको हम एक चीज बताए थे कि सिमेट्रिक के बदले आप लोग मान लो P, क्या मान लो P, symmetric के बदले जो है आप लोग P मान लो इसको, ठीक है, P मान लिए, और स्क्यू सिमेट्रिक के बदले इसको मान लो आप Q मान लो, ठीक है। चलो ये तो 1/2 ही रहेगा। चलो तो Q बराबर आपका क्या आ गया, इतना आ गया, ठीक है। Q बराबर आया ना, यह जो क्या आया आपका Q ही आया ना, यह आपका क्या आया, Q आ गया, तो Q आ गया और P पता चल गया। अब दोनों को जोड़ना है, मतलब कि P plus Q हमको अब निकालना है। तो P plus Q क्या होगा, यह वाला प्लस यह वाला, तो बस इसको जोड़ दो, ऑर्डर सेम है, दोनों जुटेगा ही। तो 2 और प्लस 0 कितना आएगा, 2 आएगा, 0 मत बोलना कोई। -3/2 प्लस 1/2 कितना आएगा, सॉल्व करके देख लो, आपका आ जाएगा यहाँ पे -2/2, मतलब कि -1 आ जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से इसको -3/2 प्लस 5/2, जब इसको सॉल्व करोगे तो आपका 2/2 मतलब 1 आएगा, ठीक है। चलो तो अब उसी तरीके से -3/2 और -1/2 प्लस 1/2 हो जाएगा, सॉरी -3/2 और -1/2, जब इसको सॉल्व करोगे तो तुम्हारा आ जाएगा -2, ठीक है। और उसके बाद 3 और प्लस 0 क्या आ जाएगा आपका, 3 आ जाएगा, ठीक है। 1 और -3 क्या आ जाएगा आपका, -2 आ जाएगा, ठीक है। -3/2 और -5/2 आपका क्या आ जाएगा, 5 3 8, 8/2 कितना होगा, 4 होगा, ठीक है। तो -4 आ जाएगा, क्या आ जाएगा, -4 आ जाएगा। और 1 और प्लस 3 कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा। और -1 प्लस 0 कितना आ जाएगा, -1 आ गया, ठीक है। तो देखो यह जो हम क्या बताए थे, आपका जो सिमेट्रिक होगा और स्क्यू सिमेट्रिक होगा उसका सम जो होगा आपके मैट्रिक्स के बराबर होगा। तो देखो इसका सम जो है क्या आया, यह आपका सम आ गया, तो यह जो है इसके बराबर है या नहीं है यह बताओ आप। बिल्कुल है, मतलब कि सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक का सम जो है आपके मैट्रिक्स के बराबर होता है, ठीक है। तो यह आपने निकाल लिया, बस इतना आपको करना था इस एक्सरसाइज में, इस चैप्टर में, मतलब कि इस एक्सरसाइज में। अब जो है उसी तरीके का आपका क्वेश्चन सब है, तो आपसे जो है यह एक्सरसाइज अब पूरा बन जाए। जो क्वेश्चन कल दिए थे 1 to 6 दिए थे, तो 1 to 6 तो आपने बना लिया होगा। अब जो है आप लोग 7 से लेकर 12 तक बना लेना, आपसे आसानी से बन जाएगा, ठीक है। तो होमवर्क बाद में देंगे क्योंकि अभी और पढ़ाना है। तो चलो इसको नोट कर लो वीडियो को रोक के, फिर जो है आगे चलते हैं। अब जो है हमको क्या देखना है, हमारा नेक्स्ट एक्सरसाइज, मतलब कि अभी तक हमने 3.3 तक पढ़ रहा था, 3.3 का जो है हम लोगों ने थ्योरी पढ़ रहे थे। अब जो है क्वेश्चन आप लोगों को खुद बना ही लेना है, जो नहीं आएगा वो व्हाट्सअप कर दीजिएगा हमको, ग्रुप में मैसेज तो अब नहीं आप लोग कर सकते हो, हमको मैसेज कर देना, जिनको भी प्रॉब्लम हो मैसेज कर देना, या फिर हम खुद जो है कल शाम तक आपको सॉल्यूशन ग्रुप में डाल देंगे, ठीक है, सभी मतलब एक्सरसाइज 3.3 का, तो आप लोग उससे मिला लेना, जिनको नहीं है वो समझ लेना, ठीक। तो अब देखो, अब जो है हम लोग एक्सरसाइज 3.3 3.4 पे चलते हैं, और यह जो है आपका लास्ट टॉपिक है और आज आपका लास्ट क्लास है किसका, मैट्रिक्स का। इसके बाद सोमवार से जो है संडे को तो आपका क्लोज रहेगा, कल तो आपका छुट्टी रहेगा, संडे को जो भले सॉरी मंडे को जो है आपका क्या चलेगा, एक्सरसाइज 4 स्टार्ट होगा, ठीक है। एक्सरसाइज 4 जल्दी जल्दी करेंगे, 3-4 दिन में खत्म कर लेंगे, उसके बाद एक्सरसाइज 5 स्टार्ट करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है एक्सरसाइज 4 भी। और यह जो है elementary operation of a matrix, यहाँ से जो है आपके 5 नंबर के सवाल आते हैं, इसलिए ध्यान से देखना। चैप्टर एक्सरसाइज 3.4 से जो है अगर आप अच्छे से कर लेते हो तो उसमें से आपको 5 नंबर के क्वेश्चन हर साल आते हैं और इस साल भी आएंगे। इस साल और हल्का क्वेश्चन आएगा तो यहाँ से जरूर क्वेश्चन रहेगा, हल्का एक्सरसाइज है, हल्का टॉपिक है, इसीलिए यहाँ से क्वेश्चन रहेगा। लेकिन हल्का टॉपिक है और यहीं पे आप लोग गलती कर दोगे, तो इसीलिए जो है ध्यान से देखना। अब जो है देखो यहाँ पे एक चीज, आपका एलिमेंट्री ऑपरेशन ऑफ मैट्रिक्स मतलब आयु पर प्रारंभिक सक्रिया, यह क्या होता है, इसमें आपको मेनली दो तरह के चीजों को पढ़ना है, दो चीज जानना है, दो सिंबल जानना है, ठीक है। तो क्या होता है, सबसे पहला अगर इस तरीके से रहे आपका दोनों तरफ एरो, अच्छा तो इसको तो हम लोग लाइन कहते थे ना, रेखा, चलो तो नहीं, यहाँ पे इसका मतलब क्या हो जाएगा, यह जो है, यह जो आपने लिया है मतलब दोनों तरफ अगर एरो है, मतलब दोनों तरफ अगर तीर है, तो इसका मतलब होता है इंटरचेंज, अभी इंटरचेंज क्या होता है ये बताएंगे, अभी बस नोट करना है इंटरचेंज क्या होता है। तो इंटरचेंज जो होता है, जैसे कि रो है और कॉलम है, सॉरी दो रो है, तीन रो मान लो, और तीन रो में किसी दो रो को उठा लो और ऊपर नीचे उसको कर देते हैं, इस रो को ऊपर और उस रो को नीचे कर देते हैं, तो आपका रो चेंज हुआ, मतलब दोनों ऊपर नीचे हुआ, मतलब इंटरचेंज कहलाएगा। तो इसका बताएंगे अभी आपको क्या होता है। और एक आपका होता है इस तरीके से, मतलब एक तरफ ही एरो, तो इसको बोलेंगे चेंज टू, ठीक है, इंटरचेंज और चेंज, बस इस दोनों को नोट कर लो, बस इसी से हमारा यह जो चैप्टर है वो बन जाएगा। अब देखो कैसे बनेगा। अब आपको एक चीज नोट कर लेना है, अगर हम लोग हिंदी में ही लिखो सभी बच्चे जो भी इंग्लिश मीडियम वाले भी, अगर हम लोग क्या करते हैं, रो को उठा रहे हैं, अभी सिर्फ लिखना है, समझेंगे बाद में, रो को उठा रहे हैं, उठा रहे हैं, तब अगर हम लोग रो को उठा रहे हैं तब सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ रो से ही काम करेंगे, ही काम करेंगे, ठीक है। तो यह आपका पहला पॉइंट हुआ, इसको नोट करो। फिर सेकंड पॉइंट में आप लिखो, अगर, बस आप लोग खुद से लिख लो कैसे लिखना है। सेकंड पॉइंट इस तरीके से एरो दो और लिखो, अगर हम लोग देखो, अगर हम लोग रो के जगह पे क्या कर देना, कॉलम कर देना, यहां पे लिख दे रहे हैं, कॉलम को उठा रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ कॉलम, जहां जहां रो है वहां कॉलम, कॉलम से ही काम करेंगे, ठीक है। अब रो को क्या बोलते हैं, पंक्ति, लिख लेना पंक्ति। कॉलम को क्या बोलते हैं, संतव, इस तरीके से, ठीक है, पंक्ति। चलो पंक्ति का शायद ये गलत होगा, देख लेना तुम लोग, सही कर लेना खुद से, हमको नहीं पता है क्या है। इस चीज को आप लोग लिख लो, एक बार रो के लिए लिख लो, एक बार कॉलम के लिए लिख लो, मतलब एक बार पंक्ति के लिए लिख लो और एक बार संतव के लिए लिख लो, ठीक है। फिर जो है हम लोग आगे चलते हैं और यह जो चीज है इसको एकदम अच्छे से नोट कर लेना, ठीक है। तो वीडियो को रोक के इसको नोट करो, फिर जो है हम लोग इसको समझते हैं कि यह जो चीज है, यह जो दोनों चीज है वो आखिर है क्या, ठीक है। तो इसको समझते हैं, इससे पहले इसको नोट करो।
चलो अब हमको इस दोनों को समझना है ना। तो मान लो ये आपका कोई मैट्रिक्स है, क्या है मैट्रिक्स वो, मान लो कि आपका है 2 3 4 5 6 7 8 9 10, इस तरीके से, ठीक है, यह आपका मैट्रिक्स है। तो सबसे पहले इस हम लोग इसमें सबसे पहले तो आपको रो और कॉलम क्या होता है ये आपको पता ही है। यह वाला जो है आपका R1 हो जाएगा, यह वाला जो है आपका R2 हो जाएगा और यह वाला जो है आपका R3 हो जाएगा। बस ध्यान देना, R1, R2 और R3 आपको पहचान आना चाहिए। R1 क्या होता है, R2 क्या होता है, R3 क्या होता है, ये आपको समझ में आना ही चाहिए। उसके बाद यह वाला C1 हो जाएगा, यह C2 हो जाएगा और यह C3 हो जाएगा, ठीक है। तो कॉलम 1, कॉलम 2, कॉलम 3, ठीक है। संतर्भ को कॉलम बोलते हैं, ये आपको पता ही है। इंग्लिश वाले भी C1, C2, C3 ही लिखेंगे, सभी को वही चीज लिखना है। तो R1, R2, R3 और C1, C2, C3 क्या होता है आपको पता चल गया ना कि ये वाला जो है, मतलब ये वाला जो है आपका रो है और यह वाला जो है आपका कॉलम है। तो C1, C2 और यह वाला C3 और इधर रो के लिए R1, R2 और R3, इस तरीके से, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। चलो इसको नोट करो। फिर जो है यहाँ देखो, अब हम लोग इसका यूज करते हैं। इसका यूज क्या है, तो मान लो कि अगर हमको यहाँ पे क्या करना है, अगर बोल रहे हैं कि R1 जो है दो रो को चेंज करते हैं तो कोई दो रो उठा लो, तो R1 और R2 उठा लेते हैं। तो इस वाले को बीच में अगर रख दे R1 interchange to R2, तो इसका मतलब क्या होता है कि हमारा जो A matrix है उसमें जो है R1 के जगह R2 और R2 के जगह R1 लिखेंगे, ठीक है। तो R1 अभी आपका क्या है, 2 3 4 है, तो 2 3 4 कहाँ चला जाएगा, नीचे, मतलब कि यहाँ पे R2 ऊपर आ जाएगा, मतलब 5 6 7 ऊपर आ जाएगा, इस तरीके से 5 6 7, ठीक है, इस तरीके से। और R1 कितना हो जाएगा, 2, इंटरचेंज किया है ना, मतलब एक दूसरे से बदला बदली हुआ है, मतलब आपस में जो है इधर उधर हुआ, अपने घर को चेंज किया है, बदला है, 2 3 4 इस तरीके से हो जाएगा। और R3 के लिए तो कुछ कह नहीं रहा है, तो R3 जैसे का तैसे रह जाएगा, ठीक है। तो यह काम हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। चलो तो इसको आप लोग समझ लिए। अब देखो, अब जो है आपका यही वाला मैट्रिक्स है और इसमें अगर ये इसका अगर आपको चेंज करने के ये क्या होता है, इसका यूज क्या होता है, तो मान लो अगर R1 है और इस तरीके से एक एरो है और उसमें बोल रहा है R3 तक चेंज हो रहा है, मतलब R1 change to R3, मतलब R1 जो है R3 में चेंज हो रहा है। तो कैसे हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा, अब R1 R3 में चेंज हो रहा है, मतलब R1 जो है R3 में चेंज हो रहा है, तो R1 ऊपर चला जाएगा, सॉरी R3 जो है ऊपर चला जाएगा, सॉरी यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या होगा, इसमें जो है इंटरचेंज वाला में ऊपर नीचे कर सकते हैं, लेकिन अगर इस तरीके से है तो इसमें जो है आपको क्या करना पड़ेगा, R1 में या तो आपको कोई चीज मल्टीप्लाई करना पड़ेगा या फिर आपको दूसरे मैट्रिक्स को जोड़ना पड़ेगा। तो मान लो अभी हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं 5R1 कर रहे हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो इस तरीके से कर रहे हैं मतलब R1 change to 5R1, मतलब R1 में 5 गुना हो रहा है, ठीक है। तो यह हुआ मतलब R1 में सिर्फ 5 गुना हो जाएगा, बाकी सब जैसे का तैसे रह जाएगा। चलो तो इसको नोट करो, फिर जो है आपको एक चीज लिखवा देते हैं, फिर जो है आपको दिक्कत नहीं होगा। इसको नोट कर लो, फिर एक चीज लिखवा देते हैं, फिर यह चैप्टर में दिक्कत नहीं होगा। चलो देखो क्या लिखना है आपको, ये जो R1 है आपका कोई भी चीज में चेंज कर सकता है, तो R1 change to R2 interchange हो सकता है, या फिर R1 में, या फिर कोई भी R1 की जगह कुछ भी हो सकता है, राम श्याम, मतलब R2 R3 कुछ भी। तो बस एक आपको बता देना, उसी तरीके से सब होगा, ठीक है। तो R1 में आप लोग कुछ मल्टीप्लाई कर सकते हो, मतलब K जो है कोई नंबर होता था, मान लो कि कोई नंबर n से है, इस तरीके से R1 में आप लोग कुछ मल्टीप्लाई भी कर सकते हो इस तरीके से, या फिर R1 को इस तरीके से भी चेंज कर सकते हो, R1 plus R2 plus R3, या फिर R1 में को जो है आप लोग R1 plus R2 minus R3 भी कर सकते हो। आप लोगों को जो मन करे वो आप लोग इसमें कर सकते हो, लेकिन शर्त यह है कि रो का काम करें तो रो ही होगा। जैसे यहाँ R लिए तो R से ही जो भी करना होगा करेंगे, ठीक है, और अगर C लेते हैं तो C में ही जो करना होगा करेंगे, ठीक है। तो ये आपको समझ में आनी चाहिए। तो चलो अब जो है देखो, अब इसमें हम एग्जाम्पल करते हैं और आप लोग देखो यहाँ पे एग्जाम्पल। चलो तो एग्जाम्पल आप लोग निकाल लो, इसका बताते हैं पेज नंबर कितना निकालना है आपको, ठीक है। तो देखो आपको जो है पेज नंबर 98 निकाल लो, पेज नंबर 98 निकाल लो, या फिर आप लोग एग्जाम्पल नंबर जो है 23 निकाल लो, 23 नंबर एग्जाम्पल निकाल लो। उससे पहले आप लोग एक चीज देख लो, ए कोई मैट्रिक्स है और एक बी मैट्रिक्स है, ठीक है। दोनों को अगर हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं, बस इसको नोट करना, दोनों को अगर हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं मतलब ए गुने बी कर रहे हैं, तो यह जो है बी ए के बराबर आएगा, ठीक है, बी ए के बराबर आएगा। अगर आया ए बी बराबर बी ए हुआ मतलब कि क्या हो जाएगा, यह जो है आई के बराबर होगा तब, मतलब आई के बराबर। तो आई आपका क्या होता था, इस तरीके से होता था ना आई, यहाँ पे 1 होता था, 0, 2 के लिए इतना होता था, 3 के लिए इसी तरीके से डायगोनल जो है 1 हो जाता था, बाकी सब 0 हो जाता था इसी तरीके से। तो मतलब कि अगर इस तरीके का आया और ए और बी को अगर हम लोग मल्टीप्लाई किए तो वह जो है बी ए के बराबर आया और दोनों जो है आई के बराबर होगा, ठीक है। अगर इस तरीके से आया ए बी बराबर आई दिया हुआ है, नहीं समझ पा रहे हो क्या, देखो ध्यान दो, मतलब ए गुने बी जो है बी ए के बराबर होगा तब जो है आई के भी बराबर होगा, मतलब यह चीज अगर आएगा तो यह दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो देखो एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग समझते हैं कैसे होगा, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कैसे होगा। छोड़ो एग्जाम्पल तो इसका क्या करवाएं, नहीं होगा एग्जाम्पल। तो मतलब ए बी को मल्टीप्लाई किया तो बी आया। कभी भी जो है हम आपको सिखाए थे, क्या सिखाए थे आपको कि A B not equal to B A होता है। क्या सिखाए थे आपको, ए बी जो होता है बी ए के बराबर कभी नहीं होता है। लेकिन यहाँ पे अगर ऐसा होगा तो उसका आंसर हमेशा आई होगा। क्या होगा, हमेशा आई होगा। तो आई का मतलब आपको पता है ना क्या होता है कि जो डायगोनल होते हैं वो 1 होते हैं, बाकी सभी एलिमेंट जो होते हैं वो 0 होते हैं, ये आपको पता है। ये जो होता है ए बी बराबर बी ए नहीं होता है, लेकिन अगर ऐसा होगा तो वह जो है आई के बराबर होगा, ठीक है, यह आपको पता है। चलो अब इसको नोट करो, फिर जो है हम इस पे एग्जाम्पल करते हैं। एग्जाम्पल नंबर 24 आप लोग निकाल लो। अब जो है अब हम लोग आगे क्लास में करेंगे, आज जो है थोड़ा काम आ गया इसीलिए जो है अब हम लोग क्वेश्चन आगे क्लास में करेंगे। यह क्वेश्चन हम बताने वाले थे और बता भी दिए थे, मतलब कि फिर जो है जल्दी जल्दी में जो है इसमें छूट गया है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे चेंज करना था कुछ कुछ तो छूट गया, एलिमेंट्री ऑपरेशन नहीं हो पाया है। तो एग्जाम्पल आपको कल हम बताएंगे, ठीक है। तो कल भी इसी टाइम में 8:30 में आप लोग जुड़ जाइएगा और साथ में जो है सुबह में मतलब कि इंग्लिश का टाइम आपको दे दिया जाएगा, इंग्लिश ग्रुप में आप लोग जुड़ जाइए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। और साथ में एक और चीज़ आपको हम बता देते हैं, मैथ का भी लिंक दिया हुआ है, मैथ ग्रुप में भी जुड़ सकते हैं। और साथ में जो है कल जो है हम एक बार आपका क्लास लेने के लिए लाइव आएंगे, क्लास लेंगे 8:30 से, और उससे पहले एक बार जो है बता देंगे आपको लाइव क्लास होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो यह चीज़ आप लोग ध्यान रख लो। छोड़ो लाइव क्लास आपका नहीं होगा, मैं मंडे से शुरू होगा आप क्लास। कल जो है लाइव आएंगे 8:30 में, आप लोग आ जाना सभी लोग, ठीक है। चलो।